Welcome to StudyIQ. I am Amit Varidhi Kilor. What will happen अगर आप इतनी गाड़ियाँ खरीद लो कि आपके घर में उसे खड़ी करने की जगह ही ना हो, या फिर एक आपके गराज में ही जगह ना हो। इतनी गाड़ियाँ खरीद लो कि घर के सामने जो रोड है उस पर भी ना खड़ी कर पाओ। इन दिस हाइपोथेटिकल सिचुएशन कोई ना कोई आदमी ये सॉल्यूशन लेके आएगा कि हो सकता है आप इसको अपने पड़ोसी के गराज में खड़ी कर दीजिए, या इतनी गाड़ियाँ खरीद लोगे जिसमें आपके पास ड्राइवर ही ना हो चलाने के लिए, गाड़ियाँ ज्यादा हैं ड्राइवर कम पड़ जाए। आप कहेंगे कि सर ऐसी हाइपोथेटिकल सिचुएशन होती नहीं है। बिलीव मी, ऐसी हाइपोथेटिकल सिचुएशन एक्चुअली में हो रही है qatar के साथ। qatar ने पिछले पाँच सालों में अपनी military में इतना इन्वेस्टमेंट किया है, they have bought so many fighter planes and helicopters. पहले उनके पास खड़ी करने की जगह नहीं बची हुई है। दूसरा, there are some logistical and political problems आ रहे हैं, उनका जो ये आर्सेनल पूरा का पूरा तैयार हो गया। Let's try to understand this situation, how did they put themselves into this situation. देखिए, qatar और फ्रांस के बीच में एक बिलियन डॉलर की रफेल फाइटर जेट की डील हुई। अब रफेल चल रहा है, रफेल का बहुत अच्छा चल रहा है, रफेल को मतलब बढ़िया तरीके से खरीदा जा रहा है, सुन मतलब लग रहा है कि काफी अच्छा जहाज है, हमने दुनिया भर के खरीद लिए हैं रफ, और qatar ने भी अच्छे खरीदे हैं, अपने रफेल जेट फाइटर भी ले रहे हैं, डाउन पेमेंट भी कर दी बारह, और मतलब पिछले पाँच साल से रफेल अपना military आर्सेनल बनाया जा रहा है। दो कंट्रीज के कॉन्टेक्स्ट में आज हमारी ये न्यूज है। सबसे पहले qatar के बारे में जानिए। qatar सऊदी अरेबिया का, यहां पर ये देखिए इस एंगल में सऊदी अरेबिया का ये एक देश है। इट, uh, फिजिकली लोकेशन में ये एक ही कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करता है, सऊदी अरेबिया, और उसके बाद ये बाकी इसकी जो तीनों साइड है वो पर्शियन गल्फ में खुलती है। इसके साथ साथ आज का हमारा जो कंट्री है वो है टर्की। ये वो पड़ोसी है जहां पे qatar अपनी गाड़ियां खड़ी करना चाहता है, इसके खुद के गराज में जगह नहीं है, so he is actually going for the Turkey. ये टर्की हो गया, ठीक है। So you can understand the इनकी रिलेटिव लोकेशन के कॉन्टेक्स्ट में। लेट्स सी द की सिचुएशन क्या है। पिछले पाँच सालों में qatar एक अनप्रेसिडेंटेड स्पेंडिंग स्प्री कर रहा है। इंडीड उन्होंने अपनी जो वॉर प्लेन्स हैं नौ सौ परसेंट से भी ज्यादा बढ़ा ली हैं, and now they have a problem of the logistic problem. दो प्रॉब्लम है। सबसे पहले वो सारे के सारे जहाज खड़े कहां करें, and third they do not have the man power to run all those planes. Basically Qatar एक छोटा देश है as far as the population goes, और उनकी पॉपुलेशन है तीस लाख के करीब, यानी कि जो ट्रेंड मैन पावर जो चाहिए होती है इतने बड़े आर्सेनल को, उन्होंने सिर्फ, अ, वॉर प्लेन्स ही नहीं खरीदे हैं, हेलीकॉप्टर्स, रडार्स और नेवी को भी उन्होंने मॉडर्नाइज करने की कोशिश की है। They do not actually have the man power to run all that. So these two problems, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या लगाया गया है। सबसे पहले इन्होंने तीस बिलियन डॉलर के परचेज किए हैं, जिसमें thirty six F fifteen Q A jet fighters, Apache helicopters खरीदे हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, चौबीस Eurofighter Typhoon warplanes, Hawk trainers Britain से खरीद लिए हैं, twenty H N H ninety helicopters Italy से खरीद लिए हैं, 36 रफेल के जहाज खरीद लिए हैं फ्रांस से। मतलब कि they went out for the shopping और जो भी दुकान मिली वहां से जो सामान मिला उन्होंने सारा का सारा खरीद लिया। कंट्री है छोटी सी, लेकिन ऑयल की वजह से इनका जो पर कैपिटा इनकम है, जो जीडीपी है, वो काफी अच्छी है। 30 बिलियन डॉलर इन्होंने अपने military के ऊपर खर्च कर दिए। Now the problem is that कि इनके पास अब जो ये प्रॉब्लम आई है लॉजिस्टिक की प्रॉब्लम, ये सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं टर्की के साथ एक अग्रीमेंट में। With the Qatari government intending to station some 36 of its war planes and transporters in Turkey. इनका एक प्लान है कि टर्की के अंदर एक military बेस बनाया जाए जहां पे एक 5 ईयर के टेम्परेरी डिप्लॉयमेंट अग्रीमेंट के तहत वो सारे के सारे जहाज वहां पर स्टेशन कर दिए जाए। But this move has a problem which can create political headaches for both the nation, for Qatar and France. अभी जो वहां पर टर्की में जो भी प्लेन्स को प्लेस करने की बात है वो स्पेसिफिकली रफेल से एसोसिएटेड है। अब रफेल जहाज कौन बनाता है? फ्रांस की कंपनी बनाती है, यानी कि फ्रांस की जो गवर्नमेंट होती है जब कोई अग्रीमेंट साइन करती है रफेल के, तो उसकी कुछ कंडीशंस होती है। तो उन्होंने जब Qatar को जहाज बेचे थे तो there were certain conditions associated with it. Now French government की परमिशन लेने की जरूरत पड़ेगी अगर वो रफेल जहाजों को टर्की के अंदर प्लेस कर देते हैं, and the French government will have to weigh domestic politics and a desire to expand its defence industrial footprint. आपने रिसेंट न्यूज में कभी-कभी सुना होगा कि जो फ्रांस है और टर्की के बीच में है, इस्लाम के बेस पे, इस्लाम के कॉन्टेक्स्ट में कई प्रकार की कंट्रोवर्सीज रही हैं। अ, फ्रेंच प्रेसिडेंट जो मैक्रॉन है उन्होंने कुछ कमेंट्स किए हैं इस्लाम के सपोर्ट में या अगेंस्ट में, उसमें टर्की की तरफ से बेसिकली कुछ प्रकार की फ्रिक्शन रही है diplomatic. And those Rafale planes which are build by France वो बेसिकली इस समय टर्की के अंदर प्लेस किए जा रहे हैं। अब स्पेसिफिकली कतारी और टर्किश की जो न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स है, दे आर सेइंग कि 12 कतारी रफेल फाइटर्स, 10 मिराज 2000 वॉर प्लेन्स, उसके साथ C one thirty J super Hercules जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बनाता है, C seventy transports will be deployed in Turkey under this 5 year, uh, temporary arrangement. अब इसमें एक फायदा तो है, it is basically the strengthening relationship between the Turkey और uh, Qatar. टर्की ने पहले से ही बेसिकली दोहा के अंदर यानी कि Qatar के अंदर एक military बेस बना रखी है अपनी, तो इन दोनों के जो डिफेंस रिलेशंस हैं वो इससे बेहतर होने की संभावना है। प्रॉब्लम यहां पर आती है, इस अग्रीमेंट से Qatar को तो मौका मिल जाएगा अपने नए वॉर प्लेन्स के लिए बेसिकली एक लेट्स से कि गराज या फिर एक military बेस करने का, एंड उसको टाइम मिल जाएगा अपने पायलट्स को ट्रेन करने का। फाइनली बेनिफिट होगा कि Turkey will also consolidate relations with it. इसके साथ साथ टर्की का क्या फायदा है, they will get to strengthen its geo strategic position by ensuring the firm military ties with Qatar, ठीक है, जो कि एक major oil and gas, gas producer है in the middle of the Gulf, Gulf Arab states. और टर्की का जो दूसरा एक मेजर कॉम्पिटिटर है गल्फ स्टेट्स में वो बेसिकली सऊदी अरेबिया है, तो उसके साथ ही एक पैरेलली एक कंट्री के साथ अच्छे रिलेशंस करना उनके लिए फ्यूचरली काफी स्ट्रेटेजिक डिसीजन है।
सवाल यह है कि deploying offensive war planes in a foreign country requires approval from where the planes were built, right? तो अगर हम कहीं से भी कोई ऐसे military, हाई military ग्रेड के ऐसे सुपर सीक्रेट वाले जब कोई military प्लेन्स खरीदते हैं, जो कि एक एक प्लेन 800, 900, हजार हजार करोड़ रुपए का पड़ता है, गाड़ी नहीं है, स्विफ्ट नहीं है कि 6-7 लाख में आ जाती है। अब इनके लिए जिस कंट्री में बनते हैं वो हमेशा किसी कंडीशंस के साथ दिए जाते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी चोरी होने का डर रहता है। So if a country is selling it to a different country, तो वो उसी कंट्री के अंदर प्लेस किए जा सकते हैं, ना कि कहीं और पे किए जा सकते हैं। तो यानी कि रफेल जहाजों को अगर हम कतर की तरफ से तुर्की में प्लेस करना चाहते हैं, France government will have to give a permission of it. In the case of France, अभी बेसिकली इस मुद्दे के ऊपर थोड़ी सी साइलेंस बनी हुई है। फ्रेंच मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने पॉइंट आउट किया कि in the event of the flight of Qatari fighter planes, a Turkish plane must be part of the flight. कहने का क्या मतलब है कि अगर रफेल जहाजों को तुर्की में प्लेस भी किया जा सकता है, तो जब भी वो रफेल जहाज कोई फ्लाइट लेंगे, उस जहाज के अंदर एटलीस्ट एक फाइटर पायलट जो हो वो हमेशा फॉर श्योरिटी से कम से कम कतरी होना चाहिए, मतलब कि कतर नेशनैलिटी का बंदा होना चाहिए at every given point of time. Some experts believe कि पेरिस मोस्ट प्रोबेबली ये करने की कोशिश भी करेगा। Why France probably wants to do it? क्यों? क्योंकि उनको तुर्की के साथ बिजनेस करना है। From last one decade they have been actually trying to sell several of their military products to the Turkey, लेकिन वो बेसिकली उस मार्केट को क्रैक नहीं कर पाए हैं, and this might give them an entry into it. ठीक है, तो इस बात का बेनिफिट उनको डेफिनेटली मिल सकता है। They might see benefit in permitting the deployment of the Qatari fighters. इसके बाद this agreement could give French defence industry a step towards penetrating the Turkish market, but इससे एक पॉलिटिकल इश्यूज होने की पूरी की पूरी संभावना है, क्योंकि मैक्रॉन के कुछ इस्लामिक व्यूज के ऊपर some steps which they have taken related to the secularism of the France और related to the republic values of the France has not well well down. Uh, उनका थोड़ा सा अच्छा स्वागत नहीं किया गया तुर्की या इस्लामिक नेशंस में, and which might actually create a problem, क्योंकि इस साल बेसिकली फ्रांस में इलेक्शंस भी आ रहे हैं। So we have to see कि what, how the French is France, uh, how, how the France is probably going to react to it. So this is the problem. मैं इस बात से बेसिकली यही पता चलता है कि अगर गाड़ी खरीदी जाए तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि खुद के गराज में बेसिकली उसको खड़े करने की जगह होनी चाहिए। And, uh, in case you need the PDF of this class, this is the Telegram channel that you must join. I'll see you in the next class.